आप लोगों को बताऊंगा आप लोग किस तरफ से Paytm Business का Display Name Change कर सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आपको प्ले स्टोर में जाके Paytm for Business आपको लेटेस्ट वर्जन अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद Paytm for Business आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद एकदम ऊपर में मिलता है थ्री लाइन, थ्री लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इधर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा माई बिजनेस profile, इधर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इधर आपको ऑप्शन मिल जाएगा डिस्प्ले नेम, एक ऑप्शन मिलता है चेंज, चेंज पे आपको क्लिक करना है। चेंज पे जब आप क्लिक करेंगे तब आपके पास इस तरह का इंटरफेस आएगा। एज पर योर पैन का दिखा रहा है और as per your bank account. और डिस्प्ले नेम आप नया ऐड करना चाहते हैं तो इधर एक ऑप्शन मिल गया है डिस्प्ले नेम एंटर करने के लिए। तो चलिए हमारा जो डिस्प्ले नेम है मैं इधर एंटर कर लेता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट जो प्रोसेस है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। डिस्प्ले नेम देने के बाद प्रोसीड जो ऑप्शन है इधर आपको क्लिक करना है। प्रोसीड ऑप्शन में क्लिक करने के बाद इधर आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ेगा। इधर देखिए सिलेक्ट डॉक्यूमेंट्स ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इधर जो ऑप्शन रहते हैं रेंट एग्रीमेंट, इसके बाद म्यूनिसिपैलिटी सर्टिफिकेट, इसके बाद रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, इसके बाद जीएसटी, वैट, जीएसटी सर्टिफिकेट, इसके बाद रजिस्ट्रेशन प्रूफ यानी एड्रेस प्रूफ, ये आपको देना है। तो इसके अंदर जो आपके पास है वो आपको चूज करना है। चूज करने के बाद आपको इधर दे देना है। तो चलिए हमारे पास जो ऑप्शन है वो है रजिस्ट्रेशन प्रूफ, एड्रेस प्रूफ, ये ऑप्शन हमारे पास है। तो मैं इसको क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों ये कैमरा से आप फोटो खींच सकते हैं, नहीं तो ये अपलोड जो ऑप्शन है इधर अपलोड ऑप्शन पे क्लिक करना है। एक चीज ध्यान में रखिए, जो रजिस्ट्रेशन प्रूफ दे रहे हैं, जो भी प्रूफ दे रहे हैं, जो नाम आप एंट्री कर रहे हैं डिस्प्ले नाम के लिए, वो नाम वो रजिस्ट्रेशन प्रूफ नहीं तो आपका एड्रेस प्रूफ में रहना जरूरत है, नहीं तो ये जो है ये रिजेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं इधर जो टर्म्स एंड कंडीशन है डॉक्यूमेंट्स का गाइडलाइंस ये इधर देके रखें, आपको ये चेक कर लेना है सही तरीके से। चेक करने के बाद आपको इधर ये अपलोड करना है। तो चलिए मैं अपलोड कर दिया हूँ। इसके बाद मैं सेंड वेरिफिकेशन पे क्लिक करता हूँ। इधर देखिए ये जो रिक्वेस्ट है चेंज रिक्वेस्ट, ये देख सकते हैं ये चेंज रिक्वेस्ट जो है लिया गया है और ये जो नोटिफाई करेगा थ्री डे के अंदर, थ्री डे मतलब थ्री वर्किंग डे के अंदर ये रिप्लाई कर देगा। और रिप्लाई करने के साथ आपका डॉक्यूमेंट सही रहेगा तो आपका जो डिस्प्ले का जो नेम है वो चेंज हो जाएगा। इस वीडियो में इतना तक। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।